हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका अपने ही चैनल में जिसका नाम है cricket11 master. तो अभी हम बात करने वाले हैं इस इंग्लिश T20 blast में होने वाले आज के मुकाबले की। वर्विशायर और नॉटिंघमशायर के बीच में मुकाबला होने वाला है और दोनों ही टीम टॉप की टीम्स हैं अपने ग्रुप में। नॉटिंघमशायर सबसे ऊपर 15 पॉइंट के साथ और वर्विशायर की अगर आप बात करोगे तो भैया 13 पॉइंट्स के 11 पॉइंट्स के साथ ये तीसरे पायदान पर है। ये मतलब दोनों ही टीम्स बहुत बढ़िया परफॉर्म कर कर रही हैं अपने पिछले कुछ मुकाबलों में। अभी यहाँ पर हम पूरी की पूरी डिटेल डिस्कस कर लेंगे। अपडेट आपको टेलीग्राम पर देखने को मिल जाएगा। टेलीग्राम का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहीं से आपको टेलीग्राम पर जुड़ना है। अब अगर आप देखो नॉर्थ ग्रुप का मुकाबला होने वाला है, वर्विशायर नॉटिंघमशायर में आपको ये मैच लाइव देखने को मिलेगा और यहाँ पर एजबेस्टन में आपको ये मैच लाइव देखने को मिलेगा। 11 बजे आप इस मैच को यूट्यूब पर लाइव देख सकते हो। pitch report अगर आप प्रीव्यू की बात करो तो जैसे मैंने आपको बताया भैया वर्विशायर पिछला मुकाबला अपना बहुत बढ़िया परफॉर्म कर कर आए हैं और यॉर्कशायर के खिलाफ इनकी परफॉर्मेंस बढ़िया रही थी और कन्विंसिंगली यहाँ पर 10 विकेट से मुकाबला अपना जीत कर आए हैं, 5 विन्स के साथ और 4 लॉसेस के साथ। यहाँ पर बढ़िया परफॉर्म करते हैं, थर्ड पोजीशन पर हैं। जैसे मैंने आपको बताया 11 पॉइंट्स हैं अभी तक इनके पास। नॉटिंघमशायर की अगर आप बात करो, चेंजेस करें हैं ना लाइनअप में कुछ पिछले मुकाबले में, बट स्टिल इन्होंने मुकाबला जीता है अपना। लैंकशायर के खिलाफ मुकाबला अपना जीत कर आए थे। समित पटेल की ऑलराउंडिंग परफॉर्मेंस रही और अभी के लिए 15 पॉइंट्स के साथ सबसे ऊपर हैं पॉइंट्स टेबल में। pitch report की अगर आप बात करोगे, बहुत ज़्यादा मूवमेंट है बॉलर्स के लिए इनिशियल ओवर्स में और बैट्समैन यहाँ पर विकेट देते हुए दिख जाएंगे आपको पावर प्ले में। बैट्समैन अगर खड़े हो जाते हैं फिर उसके बाद आपको बढ़िया परफॉर्म कर कर देकर जा सकते हैं। अगर आप ये सोचो कि भैया बैट्समैन आके ही मारना शुरू कर देगा तो वैसा कोई बैट्समैन यहाँ पर चलेगा नहीं। वर्विशायर की अगर आप बात करो, एड पेलॉक आपके पास है, एडम होज आपके पास है, will roads आपके पास है, सैम हेन आपके पास है, मैथ्यू लैम्ब आपके पास है, कार्लोस ब्रेथवेट, एम बर्गीज आपके पास है, टिम ब्रेसनन आपके पास है, जेक आपके पास है, क्रियाग माइल्स आपके पास है, डैनी ब्रिग्स आपके पास है। नॉटिंघमशायर की अगर आप बात करो तो भैया बेन डकेट आपके पास है, एलेक्स हेल्स आपके पास है, फिर उसके बाद अगर आप देखोगे तो बेन स्लॉटर आपके पास है, पीटर ट्रैगो यानी तो जो क्लार्क में से कोई एक, फिर उसके बाद सिमित पटेल आपके पास है, स्टीव आपके पास है, जेम्स आपके पास है, केल्विन आपके पास है, ल्यूक आपके पास है, मैथ्यू कार्टर और यहाँ पर आपके पास जेक बॉल है। ये मैंने आपको pitch report बता दी, प्रीव्यू बता दिया, प्लस साथ में इनकी प्लेइंग 11 क्या रह सकती है वो बता दी। अब यहाँ पर आप बात करो कि प्लेयर्स कौन कौन से बढ़िया हैं, पिछले कुछ मुकाबले में इनने क्या करा है और जब एजबेस्टन के ऊपर इनने मुकाबले खेले हैं तब क्या करा है और जब ये पिछली बार खेले थे इस टीम के खिलाफ नॉटिंघमशायर के खिलाफ, वहाँ पर क्या परफॉर्मेंस रही थी। देखो नॉटिंघम में ही मुकाबला खेला था इन्होंने इस टीम के खिलाफ, मतलब वर्विशायर ने नॉटिंघम के खिलाफ ही मुकाबला नॉटिंघम में ही खेला था। वो ये मुकाबला आराम से जीत कर आए, 229 रन करे थे और वहाँ पर अगर आप देखो तो क्या हुआ था, बढ़िया परफॉर्म करा था इनके बैट्समैन बॉलर्स दोनों ने।
एडम होज ने 32 रन, नेट पलॉक ने 62, डब्ल्यू रोड्स ने 18, सैम हेंस ने 53 और कार्लोस ब्रैथवेट 44। भैया कार्लोस ब्रैथवेट की जो परफॉर्मेंस रही है ना, उस हिसाब से तो मानकर चलो कि वर्ल्ड कप जब होगा तब दोबारा से कार्लोस ब्रैथवेट आपको टीम में आता हुआ दिखेगा, चाहे अगली T20I series में ही आपको वेस्ट इंडीज़ के लिए कार्लोस ब्रैथवेट खेलता हुआ दिख सकता है। नॉटिंघम शहर की अगर आप बैटिंग डिपार्टमेंट की बात करोगे तो यहाँ पर जो क्लार्क ने इतना बढ़िया परफॉर्म करा नहीं था। ट्रैगो आपके पास एक बढ़िया पिक हो सकता है, 23, बेन डकेट 51, उसके टॉम मूर्स की अगर आप बात करो 38, 20 रन सिमित पटेल, केल्विन ने 22 और यहाँ पर एल फ्लेचर ने 23 रन की पारी खेल थी। अब अगर आप बॉलिंग डिपार्टमेंट देखोगे, डैनी ब्रिग्स ने 1 विकेट चटकाई, कार्लोस ब्रैथवेट 2, टिम ब्रेसनन 1, क्रियाग माइल्स ने 1 विकेट चटकाई, 2 यहाँ पर जैकब ने चटकाई और यहाँ पर will roads ने 1 विकेट चटकाई। अब एक चीज़ अगर आप देखो तो यहाँ पर नॉटिंघम के भी आप ये देख लो कि विकेट किस किस ने चटकाई थी, एल फ्लेचर और एम कार्टर दोनों प्लेयर्स, और यहाँ पर केल्विन ने 1 विकेट चटकाई थी। ये मैंने आपको अभी इसलिए बता लिया क्योंकि फिर जब नॉटिंघम के मैचेस देखेंगे तो वहाँ पर फिर इन मुकाबलों को ऊपर ध्यान नहीं देंगे। अब यहाँ पर अगर आप देखो पिछले 3 मुकाबले लगातार एजबेस्टन के खिलाफ ये जीत कर आए हैं, बढ़िया परफॉर्मेंस रही है। और पिछला मुकाबला यॉर्कशायर वाला मुकाबला मैं आपको बता रहा था, जहाँ पर ये हुआ था कि भैया परफॉर्मेंस इसलिए बढ़िया नहीं रही थी सबकी क्योंकि यॉर्कशायर को सबने फेवर कर रखा था, वर्वीशायर को किसी ने फेवर नहीं कर रखा था, बट वर्वीशायर के प्लेयर्स ने बढ़िया परफॉर्म कर दिया था। अब यहाँ पर अगर आप देखो एजबेस्टन के खिलाफ, एजबेस्टन के ऊपर जो मुकाबला हुआ वो डर्बीशायर के खिलाफ पहला मुकाबला इनका हुआ था, 169 रन करे, वही बॉलिंग फेवरेबल पिच रही पूरी की पूरी, 46 रन यहाँ पर रेड पेलॉक, यहाँ पर फिर उसके बाद एम लैम की अगर आप बात करो 22, एम बर्गीस ने 40 रन 1 रन की और टी ब्रेसनन ने 34 रन की पारी खेली। बॉलिंग डिपार्टमेंट अगर आप इनकी देखोगे तो भैया बॉलिंग डिपार्टमेंट इनकी बढ़िया रही, टिम ब्रेसनन ने 2 विकेट चटकाई, कार्लोस ब्रैथवेट ने 2 और क्राग माइल्स ने 1 विकेट चटकाई। अब अगर आप इससे अगला मुकाबला देखो जो इसी पिच के ऊपर हुआ वो हुआ डरैम के खिलाफ। डरैम के खिलाफ भी ये मुकाबला अपना हार कर आए, वहाँ पर भी इनकी परफॉर्मेंस इतनी ज़्यादा बढ़िया रही नहीं। हेड पेलॉक ने 10 रन की पारी खेली, डब्ल्यू रॉड्स ने 45, एम लैम ने यहाँ पर 39, एम बर्गिस ने 10 और उसके बाद अगर आप देखो कार्लोस ब्रैथवेट ने 4। मेन प्रॉब्लम क्या आ रही है कि कार्लोस ब्रैथवेट ना बैटिंग में इतना बढ़िया नहीं कर पा रहा, बॉलिंग में बहुत तगड़ी परफॉर्मेंस रह रही है कार्लोस ब्रैथवेट की। 3 विकेट 2 विकेट इससे कम ले ही नहीं रहा है कार्लोस ब्रैथवेट। 3 विकेट यहाँ पर, ब्रेसनन ने 2, माइल्स ने 1 और यहाँ पर डब्ल्यू रोड्स ने 2 विकेट चटकाई। बढ़िया परफॉर्मेंस रही है डब्ल्यू रोड्स की भी, आप रोड्स को भी आराम से ट्राई कर सकते हो। अब इसके अलावा जो पिछला मुकाबला इनका रहा उसकी अगर तो यॉर्कशायर के खिलाफ इनका मुकाबला था, जीत कर आए, बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस रही, बट ये ना मुकाबला बहुत ही ज़्यादा मतलब वैसा हो गया था कि अनप्रिडिक्टेबल मुकाबला हो गया था, क्योंकि किसी ने नहीं सोचा था कि भैया यॉर्कशायर की टीम इतनी जल्दी आउट हो जाएगी और इतनी आसानी से आउट हो जाएगी। यहाँ पर अगर आप देखो तो कार्लोस ब्रैथवेट 3 विकेट, बहुत ही ज़्यादा बढ़िया इकोनॉमिकल बॉलिंग, 2 ओवर में सिर्फ और सिर्फ 3.5 की इकोनॉमी में 3 विकेट, ब्रिग्स ने 2 विकेट चटकाई, ब्रेसनन ने 1 और यहाँ पर माइल्स ने 3 विकेट चटकाई। मैंने आपको पिछली बार माइल्स का ही बताया था कि माइल्स आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। इसकी जगह हमने जो ट्राई करा था वो टॉम ब्रेसनन ट्राई करा था और ब्रेसनन को ट्राई करने का मैंने आपको रीज़न भी बताया था कि आप ब्रेसनन क्यों ट्राई कर सकते हो, क्यों नहीं कर सकते हो। और मैंने आपको ये बताया था ब्रेसनन की जगह आप माइल्स भी लेकर जा सकते हो। अगर जिसने माइल्स लिया होगा बिल्कुल प्योरली क्लीन स्वीप, और जिसने नहीं भी लिया होगा, जिसने टॉम ब्रेसनन भी लिया होगा तब भी, क्योंकि मैंने 6 लीग्स ज्वाइन करी थी उसमें 5 जीता था, 1 हारा था। उसके बाद अगर आप देखो एड पेलॉक 33 रन की पारी इसने खेली, एडम होस ने 46 रन की पारी खेली। इस हिसाब से तो ऐसा लगा कि भैया चेस करना बहुत ज़्यादा आसान है, बट इतना ज़्यादा आसान है नहीं यहाँ पर बैटिंग करना। बॉलिंग करना बहुत ज़्यादा आसान है क्योंकि स्विंग बहुत ज़्यादा हो रही है इस पिच के ऊपर बहुत, तो उस हिसाब से आप ना एक्स्ट्रा बॉलर लेकर जा सकते हो, एक्स्ट्रा बॉलर रखने में कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ पर अगर आप देखो आपके पास नॉटिंघम शायर के अगर हम पिछले कुछ मुकाबलों की बात करें तो भैया पिछले 5 मुकाबलों में से 2 मुकाबले तो इनके टाई हुए हैं, ठीक है, और एक मुकाबले जो 3 कंप्लीट हुए हैं उसके ऊपर हम बात कर लेते हैं। वैसे पिछले 5 ही देख लेते हैं। यहाँ पर जो सबसे पहले टाई हुआ इनका लैंकशायर के खिलाफ मुकाबला टाई हुआ था, 172 रन मारे थे उन्होंने, उसमें एलेक्स हेल्स ने 33 रन की पारी खेली, यहाँ पर सोलमन ने 13, डकेट ने 35 रन, टॉम मूर्स ने 48। मूर्स एक बढ़िया पिक है, मूर्स को आप ड्रॉप नहीं कर सकते हो। उसके बाद अगर आप देखो आपके पास जो यहाँ पर बॉलिंग डिपार्टमेंट इनकी रही, सिमित पटेल 1 विकेट, बॉल ने 1 विकेट चटकाई और स्टीवन ने 1 विकेट चटकाई। इस मुकाबले में सिमित पटेल एक इंपॉर्टेंट पिक रहने वाला है, आप कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी आराम से दे सकते हो। नॉटिंघम शहर का मुकाबला जो हुआ वो वर्वीशायर के खिलाफ हुआ। यहाँ पर अगर आप देखो इनके बॉलर्स ने बहुत तगड़ा परफॉर्म करा और सिमित पटेल ने 3 विकेट चटकाई, 3 विकेट जेक बॉल ने चटकाई, एस मुलने ने 2 विकेट चटकाई। Mulney is a good pick. L Fletcher भी आपके लिए एक बढ़िया पिक रहने वाला है। एल फ्लेचर इस मुकाबले में बढ़िया परफॉर्म नहीं कर पाया, वो अलग बात है। एलेक्स हेल के 60 रन की पारी रही, जो क्लार्क की 26 रन की पारी रही। उसके बाद अगर आप देखो तो डर्बीशायर के खिलाफ इनका मुकाबला हुआ, ड्रॉ हुआ वो वाला मुकाबला भी। परफॉर्मेंस दोनों ही टीम्स की वैसे बढ़िया रही थी, दोनों ही टीम्स के बॉलर्स बैट्समैन ने बढ़िया परफॉर्म करा था। जो क्लार्क की 36, यहाँ पर एलेक्स हेल 0 पर आउट हो गया था। यहाँ पर सोलमन ने 21 रन की पारी खेली, टॉम मूस ने 17, मुलने ने 19 रन की पारी खेली और कार्टर ने 15 रन की पारी खेली। ब्लैक ने भी बॉल ने भी बढ़िया परफॉर्म करा था, 18 रन की पारी उसकी रही थी। अब बॉलिंग डिपार्टमेंट अगर आप देखो, बॉल की 1 विकेट, फिर उसके बाद कार्टर की 1 विकेट, ल्यूक फ्लेचर की 2 विकेट, सिमित पटेल की 2 विकेट, केल्विन की 2 विकेट और यहाँ पर स्टीव की अगर आप बात करो तो भैया स्टीवन की 1 विकेट रही थी इस मुकाबले में। उसके बाद लैंकशायर के खिलाफ इनका मुकाबला हुआ था। अब यहाँ पर अगर आप देखो नॉटिंघमशायर के एलेक्स हेल्स ने 101 रन की पारी खेली थी, बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस रही थी और यहाँ पर एस मुलने की 25 रन की पारी रही थी और किसी ने ज़्यादा बढ़िया परफॉर्म करा नहीं था। ऐसी परफॉर्मेंस हो सकता है आज एलेक्स हेल्स दे जाए। अब यहाँ पर अगर आप देखो बॉलिंग डिपार्टमेंट तो कार्टर ने 3 विकेट चटकाई, बॉल ने 1 विकेट चटकाई, केल्विन ने 1 विकेट चटकाई और मुलने ने 1 विकेट चटकाई। अब इससे पिछला मुकाबला जो इनका रहा यहाँ पर चेस करते हुए टीम जीती नॉटिंघमशायर की बेन डकेट की 20 रन की, एलेक्स हेल्स की 13 रन की, बेन स्लॉटर की 48 रन की और सिमित पटेल की 63 रन की पारी। सिमित पटेल ने बहुत बढ़िया परफॉर्म करा है पिछले मुकाबले में, बॉलिंग में बढ़िया परफॉर्म करा, 1 विकेट चटकाई, बॉल ने 2 विकेट। जैसे मैंने आपको बताया ल्यूक फ्लेचर बढ़िया इंपॉर्टेंट आपके लिए प्लेयर रहने वाला है, 3 विकेट इसने चटकाई है, कैल्विन ने यहाँ पर 3 विकेट चटकाई हैं। अब मेन बात क्या है, मुल्ने ना आपको कभी कभार फुल ओवर नहीं करवा कर देकर जाएगा और हो सकता है कि आज के मुकाबले में भी आपको पूरे ओवर ना करवा कर देकर जाए, तो उस हिसाब से आपको मुल्ने को रखना है नहीं रखना है वो आपके ऊपर है। अभी यहाँ पर हम टीम डिस्कस कर लेते हैं। अपडेट आपको टेलीग्राम पर देखने को मिल जाएगा, टेलीग्राम का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहीं से आपको टेलीग्राम पर जुड़ना है। अगर तो यहाँ पर मूर्स खेलता है तो पक्का ट्राई करेंगे, मूर्स को ड्रॉप करने का कोई मतलब ही नहीं बनता। अगर नहीं खेलता तो फिर हम बर्गिस को ट्राई करेंगे, अभी के लिए मैं बर्गिस को ट्राई कर रहा हूँ। उसके बाद एलेक्स हेल्स आपके पास हैं, यहाँ पर एस हेन्स और बेन डकेट। वैसे बेन डकेट को आप ड्रॉप कर सकते हो, बेन डकेट की जगह आप एडम होस को ले सकते हो जिसने पिछले मुकाबले में बहुत बढ़िया परफॉर्म करा है वर्विशायर के लिए। और उसके अलावा आप एड पेलॉक को ट्राई कर सकते हो जिसने पिछले मुकाबले में बढ़िया परफॉर्म करा है। अगर जो क्लार्क को टीम खिलाती है तो आप जो क्लार्क को ट्राई कर सकते हो, नहीं खिलाती है तो फिर आपके पास एक ही ऑप्शन रहेगा कि बेन डकेट को आपको पिक करना पड़ेगा, और कोई ऑप्शन नहीं रहेगा आपके पास। आपके पास मतलब अगर आप देखो बेन डकेट पिछले कुछ मुकाबलों में ना इतना बढ़िया परफॉर्म नहीं करा, पिछले मुकाबले को छोड़ दो, लगातार 3 मुकाबलों में इतने बढ़िया परफॉर्मेंस रही नहीं थी, इसीलिए मैं आपको कह रहा हूँ। और सामने वाली जो पिच है ना, एज वेस्टर्न की पिच है, उसके ऊपर ये प्लेयर जाकर हिटिंग नहीं कर सकता है, तो इस वजह से बेन डकेट को मैं ड्रॉप करने की सोच रहा था। अगर हाँ चेज़ करती है यहाँ पर नॉटिंघमशायर की टीम तब मैं बेन डकेट को आराम से रख सकता हूँ, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद Carlos Brathwaite, Samit Patel, S Mulney को रखना नहीं रखना, टी ब्रेसनन को रखना नहीं रखना और डब्ल्यू रोड्स को रखना नहीं रखना है। तीनों प्लेयर्स में से ना कोई 2 प्लेयर आपको रखने हैं, और अगर आप रखना चाहते हो तो ये मतलब इन तीनों में से टॉम ब्रेसनन देखो बॉलिंग बैटिंग दोनों कर कर देगा, डब्ल्यू रोड्स ऊपर आएगा बैटिंग करने के लिए, बॉलिंग के कम चांसेस हैं डब्ल्यू रोड्स के, क्योंकि पिछले मुकाबले की भी अगर आप बात करो तो डब्ल्यू रोड्स ने बॉलिंग नहीं करी थी, टिम ब्रेसनन ने बॉलिंग करी थी। फिर उसके बाद एस मुल्ने आपको बॉलिंग करवा कर देकर जाएगा, बट इतना पक्का है कि एस मुल्ने आपको 2 या 3 ओवर ही करवा कर देकर जाने वाला है, फुल ओवर होंगे ही नहीं एस मुल्ने के पास कि फुल ओवर ये करवा पाए। बॉलिंग डिपार्टमेंट में आपके पास डी ब्रिक्स का एक ऑप्शन रहेगा, जैक बॉल का एक ऑप्शन रहेगा, एम कार्टर को आप ट्राई कर सकते हो, सी माइल्स अब मैं ड्रॉप नहीं करूंगा क्योंकि पिछले मुकाबले में इसी पिच के ऊपर ल्यूक फ्लेचर का एक ऑप्शन रहेगा। अब एक चीज़ आप कर सकते हो, एम कार्टर को पिक कर लो, यहाँ पर नॉटिंघमशायर का बहुत बढ़िया प्लेयर आपके लिए होने वाला है ये, और आपके लिए गेम चेंजर हो सकता है। तो अगर आप एक्स्ट्रा बॉलर लेकर जाना चाहते हो ओपनली लेकर जा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। अब मुझे क्या दिक्कत है एक कि यार मुझे ना एस मुल्ने या तो टॉम ब्रेसनन में से कोई एक रखना ही रखना है, तो वो मुझे क्या करना पड़ेगा उसके लिए या तो जेक बॉल को ड्रॉप करना पड़ेगा या तो एम कार्टर को ड्रॉप करना पड़ेगा। आप देख लो आप किसको ड्रॉप करना है। मैं क्या सोच रहा हूँ कि मैं क्यों ना यहाँ पर ल्यूक फ्लेचर, वैसे यार ल्यूक फ्लेचर की परफॉर्मेंस हर एक मुकाबले में इतनी बढ़िया नहीं रही है, मुझे ही पता है, बट जिस मुकाबले में परफॉर्म करता है बहुत बढ़िया करता है और आपके लिए यहाँ पर स्विंग लेकर आ सकता है, बहुत तगड़ा पिक हो सकता है आज के मुकाबले में। एक बार मैं आपको दोबारा बता देता हूँ कि फास्ट मीडियम फास्ट बॉलर ही है आपके लिए, बट स्टिल मैं मुल्ने को ट्राई करने की सोच रहा हूँ क्योंकि आपको ना बॉलिंग भी करवा कर देकर चला जाएगा, तो इस वजह से मुल्ने आप आराम से ट्राई कर सकते हो। या तो टॉम ब्रेसनन मेन मेन बात क्या है, जोन से भी टीम पहले बॉलिंग करती है उसका एक एक्स्ट्रा बॉलर रखना है, ये ध्यान रखना। अब अगर वर्विशायर की टीम अगर पहले बॉलिंग करती है तो फिर सीधी सीधी सी बात है, मैं मुलने को ड्रॉप कर दूंगा, मैं ब्रेसनन को पिक कर लूंगा, क्योंकि फिर उसकी बॉलिंग पक्का ही है। ब्रेसनन आपको स्टार्टिंग में आकर बॉलिंग करवा कर देने वाला है, पिछले मुकाबले में भी इसने विकेट चटकाई ही चटकाई थी। अब यहाँ पर Carlos Brathwaite as a captain बहुत बढ़िया ऑप्शन रहेगा, वाइस कैप्टनसी सिमित पटेल, दोनों प्लेयर्स दोनों ऑलराउंडर्स बहुत बढ़िया परफॉर्म कर रहे हैं। एक वाइस कैप्टनसी का ऑप्शन आपके पास एलेक्स हेल्स का रहेगा। और एक चीज़ मैं आपको और बता दूं, एम्बर्गिस को आप ड्रॉप कर सकते हो अगर टॉम हेम खेलता है, और अगर यहाँ सॉरी टॉम मूर्स खेलता है, और अगर मूर्स खेलता है तो मूर्स को पक्का पिक करना और एक्स्ट्रा बॉलर पक्का रखना अपनी टीम में, एक्स्ट्रा बैट्समैन रखने की सोचना मत। इस पिच के ऊपर एक्स्ट्रा बैट्समैन इतना बढ़िया परफॉर्म कर नहीं पाएगा। सबसे पहली टीम की अगर आप बात करो तो यहाँ पर Alex Hales as a captain रखा हुआ है और वाइस कैप्टनसी दे रखी है ना, वो देखो डब्ल्यू रॉड्स को दे रखी है मैंने। अब एम बर्गीज आपके लिए कॉमन ही पिक रहने वाला है, अगर मूर्स नहीं खेलता तो फिर उसके बाद तो बर्गीज सबके सब ट्राई करने वाले हैं। Alex Hales, Ben Duckett, B Slaughter, Adam Hose. उसके बाद अगर आप देखोगे तो यहाँ पर Samit Patel, Carlos Brathwaite, W Rhodes, C Miles, L Fletcher और एम कार्टर। पूरी की पूरी टीम आपके लिए small league, small grand league. वैसे स्मॉल लीग में बहुत ज़्यादा रिस्की रहने वाली है ये टीम। हाँ, स्मॉल ग्रैंड लीग और ग्रैंड लीग में अगर ट्राई करते हो तो टीम आपके लिए सेफ रहने वाली है। दूसरी टीम की अगर आप बात करो, यहाँ पर captaincy Samit Patel, vice captaincy Carlos Brathwaite, safe team है आपके लिए वैसे तो, पर ग्रैंड लीग में अगर आप इस टीम को ट्राई करोगे तो ज़्यादा बढ़िया रहेगा, क्योंकि ग्रैंड लीग फेवरेबल आपके लिए यहाँ पर बहुत कुछ देखने को मिलेगा। जैसे एड पेलॉक आपके पास हैं, फिर उसके बाद एसेंस, तो चलो एसेंस और एलेक्स हेल्स सेफ है। टॉम ब्रेसनन, डब्ल्यू रोड्स मैंने दोनों ही पिक कर लिए हैं यहाँ पर, तो ये भी आपके लिए एक थोड़ा सा रिस्क रहने वाला है कि भैया डब्ल्यू रोड्स बॉलिंग कमी करवाएगा। अगर तो ये देखो पहले बॉलिंग आती है इनकी तब तो शायद इन्हें बॉलिंग करवानी पड़ेगी, तब टॉम ब्रेसनन आपके लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाएगा डब्ल्यू रोड्स से। और अगर ये टीम मतलब जोन सी भी टीम, जैसे मैंने आपको पहले बताया, जोन सी भी टीम पहले बॉलिंग करवाती है उन बॉलर्स के ऊपर आपको ज़्यादा फोकस करना है। और इससे क्या हो रहा है कि अगर आप ये 3 बॉलर रख रहे हो तो यहाँ पर फिर आप एक एक्स्ट्रा बॉलर रख सकते हो किसका, नॉटिंघम शायर का, तो वो चीज़ आप करना चाहते हो तो वो कर सकते हो। वैसे यहाँ पर डब्ल्यू रोड्स इतना सेफ है नहीं, तो डब्ल्यू रोड्स की जगह आप किसी और प्लेयर को पिक कर सकते हो, बट ये ग्रैंड लीग की टीम है तो इसीलिए यहाँ पर आप इतना बड़ा रिस्क ले सकते हो डब्ल्यू रोड्स को पिक करा है आपने। तीसरी टीम और आखिरी टीम की अगर आप बात करो, Carlos Brathwaite as a captain और वाइस कैप्टनसी यहाँ पर सिमित पटेल। वैसे Samit Patel as a vice captain एक बढ़िया पिक रहने वाला है, आप आराम से ट्राई कर सकते हो सिमित पटेल को एज अ वाइस कैप्टन। उसके बाद अगर आप देखो एस मुलने आपके पास है, मैंने मुलने को इसलिए ट्राई करा है कि अगर कहीं ये टीम पहले बॉलिंग करती है तो मुलने इंपॉर्टेंट है, नहीं तो फिर आप ब्रेसनन को लेकर जाओ, फिर टॉम ब्रेसनन के साथ मैं भी जाऊंगा, तो वो चीज़ आपको देखनी है। बर्गिस आपके पास है, एलेक्स हेल, बेन डकेट और यहाँ पर एसएन। बेन डकेट को शायद मैं भी ड्रॉप कर दूँ, देखते हैं वो करेंगे कि बेन डकेट अगर चेस करता है तब मैं पिक करूंगा, नहीं तो फिर बेन डकेट को पिक ना करके किसी और प्लेयर को, मतलब फिर मैं यहाँ पर वर्विशायर के प्लेयर को पिक करूँगा। फिर उसके बाद कार्लोस ब्रैथवेट, ब्रिग्स आपको पिक करा है मैंने। फिर यहाँ पर माइल्स पिक कर रखा है, कार्टर और जे बॉल। यहाँ पर बहुत ज़्यादा मेरा मन है कि मैं फ्लेचर को पिक करूँ, देखता हूँ किस प्लेयर को ड्रॉप कर कर। मुलने को शायद मैं ड्रॉप ही कर दूंगा, यहाँ पर फ्लेचर ही ले जाऊँगा। मुलने को पिक करने का एक ही मतलब था कि अगर नॉटिंघमशायर पहले बॉलिंग करती है, अगर नहीं करती है फिर यहाँ पर जो होगा कि मैं फ्लेचर को लेकर जाने वाला हूँ। अपडेट आपको टेलीग्राम पर देखने को मिल जाएगा, टेलीग्राम का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो इस वीडियो के लिए बस इतना ही। चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो लाइक कर दीजिएगा, बेल आइकन दबा दीजिए, क्योंकि ऐसी वीडियो और भी आती रहेंगी आपके लिए इस चैनल पर।